नमस्कार दोस्तो मैं नगीना सर्मा बुकारो से बुकारो गार्डेन में आप सभी का तहदिर से स्वागत करती हूँ दोस्तो अक्सर जो आता है प्रासन की मेरे फ्लावर्स गिर जाते हैं बेजी केवर्स के चाहे ओर लॉकी हो या पम्पकीन हो या जो भी हो उसके flowers गिर जाते हैं और उसमें fruit नहीं लगते देख रहे हो pumpkin का है इसमें कितने flower आये हुए है तो इसमें दो तीन बाते मुझे करनी हैं पहली बात यह है कि जो आपका फूल गिर जाता है और फल नहीं लगता है इसके पीछे होता है मधमक्षियों का कमी आप यहां मधमक्षि देख रहे हैं भी देख रहे हैं यह निशेचन किरिया करती है पॉलिनेशन करती है हमारे पौधे को इसलिए उसमें फल लगते हैं एक्शोली दोनों होते हैं एक ही पौधे में नर और मादा दोनों फुल हुआ करते हैं लेकिन होता क्या है कि आज हम लोग जो केमिकल उप्योग कर रहे हैं फर्टिलाइजर हो या फिर पेस्टिसाइड हो जिसके कारण मधमक्षियों का आना कम हो गया है और ऐसे हालत में क्या होता है कि जो पडागन क्रिया है पौलिनेशन की क्रिया है वो नहीं होती है तो हमें क्या अब करनी चाहिए तो इसके लिए मैं जो आपको सेर करने जा रही हूँ उसको बोलते हैं हैंड पॉलिनेशन का जवड़ी पढ़ जाता है हैंड पॉलिनेशन मेथाड उसको बोल सकते हैं नर्फूल की पचान है कि आप इसके पीछे साइड में देख रहे होंगे कुछ भी नहीं है लेकिन मादा जो मादा वाले में आप देखो यह देखो यह आपको इस तरह के इसमें लगे रहते हैं यही पाचान होता है आप हमें क्या करने हैं उसको क्या मेथड है उसको मैं आप से यहां पर सेयर करना चाह रही हूँ दोस्तों आपको एक इस तरह का पेंटी वाला ब्रस चाहिए इसके लिए इसको लेनी है और यह जो आप देख रहे हो मेल फ्लावर इसमें से क्या करना है पॉलेन को इसमें पराकन को हमें धीरे धीरे ऐसा नहीं करना है कि बहुत कसके नहीं करना है देखो इसमें मधमक्या भी चल रही है तो इस तरह से आपको इसमें धीरे से चिपका ले का मतलब आप अपने बगीचे में अगर लगाते रहते हो तरह तरह के फ्लावर तो मधुमख्या ऐसे ही आती रहेगी फिर इसको दुबाड़े लेना है आप दो तीन वार चार वार इसमें से हलका हलका तच करते हुए आप देखोगे इसमें आप देख रहे होंगे कि पराग कन लग जा रहे हैं यह दिखाई दे रहा होगा साहिद मैं छूना नहीं चाहती इसको और इसको फिर से आपको इसके इस्टिगमा पर इस्टिगमा आपको दिखाई दे रही है इस पर आपको धीरे धीरे करके ऐसे करके कर देना है यह देखो इसमें दोस्तों मैं इसमें दो में कर रही हूँ यह देख रहे हैं आप पर आकर आपको दिखाई दे रहे होंगे और यहां मैं इसके स्थिग्मा पर इसको धीरे धीरे करके आपको करने हैं दवाब नहीं डालना है इस तरह से तीन तीन वार मैंने दो में कर दिया है और इसको अब आपको इस तरह से आपस में जोड़ देने हैं यानि बंद कर देने हैं तीन दिन के बाद दोस्तों देखते हैं इसकी क्या हालत है इसलिए मैं यहां लेकर आई हूँ इसके फ्लावर्स इस तरह के हो गए हैं और देखते हैं कि इसमें इसका फ्रूट बड़ा हुआ है या नहीं हुआ है यह देखो इसके फ्रूट अरे फ्ल भी निकल चुके हैं फ्ल फ्ल इसको छोड़ चुका है और इस तरह से फ्रूट बाहर निकल गया है तो इस तरह से ये hand pollination इस तरह से आप कर सकते हैं फ्लावर है, male flower की पहचा नहीं है कि इसके पीछे कोई fruit नहीं लगाड़ता है इसके pollen को आपको धीरे धीरे करके इसमें से collect कर लेना है इस तरह से आप इसको collect कर लो और कलेक्ट करने के बाद इसको जो एस्टिगमा है फीमल वाले फ्लावर के उस पर इसको डालने हैं पोले आपको नजर आ रहे होंगे इसमें हलके हलके छोटे छोटे नन्हे नन्हे पीले पीले कलड़ के मैं भी इसमें से पॉले निकाल कर इस तरह से करके आप बरस में हलका हलका तच कड़ाते हुए इसमें पॉलेन को निकाल लेना है पॉलेन को आप देखो यह इसमें दिखाई दे रहे होंगे आपको इसको इस्टिगमा यहां जो फीमेल वाला जो फ्लावर है जिसमें निचे लगे हुए हैं इसके इस्टिगमा पर इसको धीरे धीरे करके आपको तच करवाना है ज्यादा परेसर नहीं देना है बस तच करवाना है इस तरह से और इस तरह मैंने तीन चार में करके रख लिये हैं और उसको अब क्या करना है कि धग देना है इस तरह से इसके जो फ्लावर हैं इसी से आप ढग दो मैंने तीन चाड में करवा लिए हैं इसके रिजल्ट कैसे आते हैं मैं आप से सेर करूंगी दोस्तों पांस दिन बाद के रिजल्ट आपके समने हमें आपको दिखा रही हूँ एक आपने वहां देखे थे और दूसरा वाला आपको यहां दिखाई देगा यह रहा दूसरा वाला इतना बड़ा इसका फूरूट हो गया है तो उसमें से दो सक्सेस्फुल एक दम दिखाई दे रहे हैं तो दोस्तों इसी के साथ मैं अब चलूँगी अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी आप सभी को नमसकार आदाव शश्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत ब्यार